नमस्कार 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 दोस्तों, मैं sminil thatte आप सभी का मेरे YouTube channel पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप सभी को और आपके घर परिवार को मेरी तरफ से Diwali की हार्दिक शुभकामनाएं। आप सभी की मनोकामना पूरी हो, यह मैं ईश्वर को प्रार्थना करता हूं। दोस्तों, आज मैं आप सभी को श्री यंत्र और कुबेर जी की स्थापना Diwali के मुहूर्त पे कैसे करनी है यह बताने वाला हूँ। Shri yantra mantra और Kuber mantra भी बताने वाला हूँ। तो श्री यंत्र की महिमा ऐसी है, पुराणों और कथाओं में ऐसे कहा गया है कि श्री यंत्र में लक्ष्मी जी, सरस्वती जी, काली माता और भुवनेश्वरी जी का आशीर्वाद होता है, उनका अस्तित्व होता है, उनकी शक्तियाँ होती है। तो इस मंत्र को आप जाप करें, इस यंत्र की आप पूजा करें तो उनका आशीर्वाद आपको प्राप्त हो सकता है। तो दोस्तों, लक्ष्मी जी, सरस्वती जी और काली जी, भुवनेश्वरी माता जी का आपको आशीर्वाद चाहिए तो यह मंत्र कृपा करके आप लिख लीजिए तुरंत। और यह मंत्र आपको रोज पूजा करते समय, श्री यंत्र की पूजा करके और भगवान की पूजा करते समय यह मंत्र कहना है। यह मंत्र है ओम श्रीं ह्रीं श्रीं कमले कमलालये प्रसीद प्रसीद ओम ह्रीं श्रीं महालक्ष्मी नमः। यह मंत्र आप रोज कहे और देवी लक्ष्मी माता, सरस्वती माता, काली माता, भुवनेश्वरी देवी का आशीर्वाद ले। तो दोस्तों, यह श्री यंत्र मंत्र की महिमा ऐसी है कि इससे इन चारों देवियों का आशीर्वाद मिलता है। हमें ऐसे कहा गया है कथाओं में कि इच्छा पूर्ति, बुद्धि चातुर्य, आत्मशुद्धि, name fame, good health, अच्छी सेहत, धन प्राप्ति और ऐश्वर्य के लिए, भाग्योदय के लिए यह श्री यंत्र की पूजा करने से हमें उनका आशीर्वाद प्राप्त होता है। तो दोस्तों, यह आप श्री यंत्र की रोज पूजा करें और मंत्र कहें और उनका आशीर्वाद लें। और अब मैं आपको कहने जा रहा हूँ, बताने जा रहा हूँ कुबेर जी। कुबेर जी जो धन के, दौलत के क्या है, देवता है, बहुत बड़े देवता, जिनका आशीर्वाद अगर मिल जाए तो हम बहुत ही लैविश, एकदम आरामदायी और अच्छी जिंदगी जी पाएंगे। तो इनका मंत्र है Kuber mantra.
प्लीज़ लिख लीजिए ताकि आप रोज यह मंत्र कह सके। तो यह कुबेर मंत्र है। श्रीम ओम ह्रीं श्रीम ओम ह्रीं श्रीम क्लीम वित्तेश्वराय नमः। तो यह मंत्र कहे श्री कुबेर जी की मूर्ति या उनका यंत्र आप आपके घर के मंदिर में स्थापित कर सकते हैं। वह उनकी जो मूर्ति होगी या श्री यंत्र होगा उसकी पीठ उत्तर दिशा के तरफ होगी और मुंह जो उनका फेस है तो वो फेसिंग उनका दक्षिण की तरफ होगा। यह उनकी अच्छी और सही दिशा है। तो दोस्तों, आज मैंने आपको श्री यंत्र और कुबेर जी की इंफॉर्मेशन दी है, उनके मंत्र बताए हैं और उनकी महत्व कहा है जो कथा पुराणों में बताया गया है। तो दोस्तों, मेरे बाकी के जो मंत्र है देवियों के, वह मैंने आप सभी को नवरात्रि के मेरे दो स्पेशल वीडियोस थे उसमें बताए हैं, वो भी आप देख ले। तो दोस्तों, आप सभी को मेरे तरफ से और आपके परिवार को हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। यह Diwali जोरदार धूमधाम से मनाएं और खुशियां मनाएं। तो दोस्तों, happy Diwali, all the best. मेरे YouTube channel को आप प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मेरे नए नए वीडियोस आप तक तुरंत पहुंच सके। दोस्तों, हैप्पी Diwali, थैंक यू, धन्यवाद।